hello hello everyone welcome to our YouTube channel मैं लव हाजिर हूं आप सभी के सामने हमारा अगला वीडियो लेकर तो आजाओ सभी लोग आजाओ आजाओ वेरी गुड़ी इवनिंग अब्रीबन गुड़ी इवनिंग तो आजाए अच्छा बताना जारा कमेंट में मुझे मैंने कल आपको कहां तक करा दिया था जी कमेंट करके बताओ भाई ऐसे काम नीचलेगा जो मैं चीज़ें आप से काम करने की बोलता हूं आ हाँ गुड़ीबनिंग गुड़ीबनिंग राधि राधे जैहन सभी का स्वाधत है ठीक है चले जो मैं आपको काम देता हूं कमेंट में करने के लिए मैंने पिछली क्लास में जो टेंसे दिये थे वह आपने अभी तक नहीं किया है तो आप उनको करके कमेंट बॉक्स में सभावने ब Seriously करो ठीक है और जब एक वार वीडियो देख लिया करो तो उसके बाद में जब वीडियो खतम हो जैकर उसके बाद में कमेंट करके जरूड़ बता दिया करो कि कैसा आपको कैसा लगा आपने कितना सीखा चलोे आङुद मैं कार और करा दीता हूं सारे टेंसेंस सामने अब हो रहा है ठीक है प्रेजेंट का मत्तब है जो हमारे सामने अब हो रहा है वो प्रेजेंट है ठीक है मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूं कि हम टेंस जो हैं वो पढ़ रहे हैं ठीक है तो ऐसी चीज़े जो हमारे सामने अब हो रहे हैं वो प्रेजेंट हो गया ठीक ल होता है कि अगर असरेटिव है अगर असरेटिव है तो वक फिस्फोर्म में singular के साथ में एस या यह जोड़ दोगे और प्लूरल सब्झेक के साथ में सिर्फ फिस्फोर्म लिखोगे कोई नी करोगे लेकिन अगर सेंटेंस गेटिव या इंटरोगेटेव हो जाए तो जहां helping लगाते ना बेटा जी वहां पर क्या लगा दोगे पताऊ ज़रा डूर्ड डज लगा दोगे सबस्ट डूर्ड लगाते हैं जहां पर आपका helping लगता है वहां और और प्लूरल के साथ में आप वर्व की फस्वर्म लगाते हूं वहां पर ठीक और helping work की जाए पर डूर्ड डज सिंगुलर के साथ में डज और प्लूर के साथ में डू और में वर्व की फस्वर्म यह इंटरोगेटिव और नेगेटिव इस्ट्रक्चर का रहता है ठीक है अच्छा फिर आपने समझा प्रेजेंट कॉंट्यूनियू स्टेंस तो बेटा जहा प्रेजेंट की बात करी आपने तो आपको पता चला कि यह दो टेंस को मिलाकर बना हुआ होता है एक होता है पास्ट और एक होता है प्रेजेंट में और प्रेजेंट में उसका इंपक्ट दिखाई दे रहा होता है कोई क्रिया पास्ट में हो गई लेकिन उसका प्रभाव ब present perfect को बनाने के लिए क्या होता है has have और verb की third form लगानी पड़ती है singular के साथ में has लगा होगे और plural के साथ में have का use किया जाता है ठीक है चलो present perfect continuous में आपने क्या समझा के present में action का कुछ हिस्सा पूरा हो गया है और कुछ अभी भी बाकी है और उसका हमारे पास में starting point तो है लेकिन ending point नहीं है एक बात और समझी थी आपने इसमें के has been have been के साथ में verb की ing लगाते हैं ठीक है जी लेकिन since या for का बाला मैं draw समझा था आपने तो मेटा याद रखना है आपको के since और for निशित अनिशित से इनका कोई सम्मंद नहीं है अगर निशित अनिशित से समझोगे तो हमेशा confused होगे इस concept को हटा देना आप याद करोगे starting point of time और duration of time ठीक है यानि काम को चलते हुए कितना समय हो गया काम को चलते हुए अगर कितना समय हो गया यह बात अगर हमें पता चल रही है तो हम वहाँ पर क्या लगा देते है तो वहाँ पर for लगा देते है ठीक है काम को करते हुए कितना समय हो गया है यह बात पता चले त में लिख सकते हो जिसके बराबर में लिख सकते हो वहां पर आफ फॉर लगाओगे ठीक है और जिसके एक्वल में नहीं लिख सकते हैं जिसके एक्वल में नहीं लिख सकते हैं वहां पर सिंस लगाओगे जैसे मैं बचपन से यह काम कर रहा है तो बचपन से बचपन के बराब मैं कुछ लग सकते हो नहीं तो आपर कैना में सिंस सुबह से क्या लगाओं होगे सिंस मैंने बहला 1997 से क्या लगा जिए लेकिन अगर वही मैं ऐसी बात लख दूँ जिससे काम का पता कितना होगेसा मैं जैसे मा बौर नरो दिन से तो 2 दिन के अपर लगा आगा 10 दिन से क्या लगा होगे 4, 4 महीने से क्या लगा होगे 4, 6 सालों से क्या लगा होगे 4, ठीक है, 5 घंटे से क्या लगा होगे 4, 10 मिनट से क्या लगा होगे 4, ठीक, फिर इसके बाद में हमने एक चीज और समझी, एक concept और समझाता लास्ट वाला, यानि अगर किसी सब्द के end में, अग पर दो situation होती है कि पहली situation तो ये हो सकती है कि अगर time से पहले कि किसी को कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए थीक है अब हम कि छलते हैं थोड़ा सा आगे की चिजहों पर पास्ट इंडेफिनिट टैंस अज़ की क्लास में हम कुछ समझेंगे पास्ट इंडेफिनिट टो जंगे ध्यान से समझे मेरे दोस्तों जब हम पास्ट इंडेफिनिटट stimulating की बात करते हैं तो देखो पास्ट का मतलब क्या है एसी करिया है जो पहले हो चुकी हैं यह ऐसा समय जो चाच चुका है ठिकर टाइम हेस गौन इस Paulo पास्ट एसा टाइम जो बीच चुका है उसे पास्ट कहते हैं और इंडेफिनित क्या है यहां पर इंडेफिन जो रिप्रेजेंट करने का काम करता है ठिक तो Letics ऑन पास्ट है बिट को ठीक है या तो पास्ट है बिट को ठीक या फिर रिप्रेजेंट करने का काम करता है पास्ट रूटीन को पास्ट रूटीन को ठीक है यानि पास्ट में आप क्या काम करते थे और कैसे कैसे करते थे पास्ट रूटीन को ही आप पास्ट की जनरल इंफोर्मिशन कैसे सो पास्ट की जन्रल invention यानिन कोई आंब की जिसकी आप कोई जन्रल बातचीत कर रहे हैं कि हो यहां रहता था वह इस मकान में रहता था धानी ने मदुर गीत गाया यही से हर में काम करते थे इस तरह की जो बाते हैं वो सारी के सारी past general information हो जाते हैं ठीक है और इसमें कभी कभी आप story telling का काम भी करते हो is storytelling आप अपनी जो कहानिया सुनाती है एक दूसरे को को तो सारी के सारी किसमें आती है पास्ट सुना रहे हो कि मैं डिसमार इतनप में पड़ता था है ना यह फिर मैं एट्थ में परता था और बो भी है मैं पढ़ता था है ना चुन्हाइट में जिए में तो बीर सेड़ी कोए ऐना थे मुस्ते ग़हता था हम साथ में जाते Ama आपके कौन से होगे, past indefinite, क्यों, क्योंकि आप past की कहानी सुनाने का काम कर रहे हो, तो इसलिए आपको past indefinite में ही बतानी पड़ेगी, ठीक है, यानि past habit आ जाता है, past routine आ जाता है, past general information आ जाता है, और past की story telling आ जाता है, और कभी-कभी इसमें historical facts भी आ जाते है, historical events, यानि इति past की जो बाते करते हो आप, कि जैसे भारत 1947 में आजाद हुआ, महात्मा गांधी पैदा हुए, तो इस तरह की जो बाते होती है, वो past indefinite में ही रहेगा, ठीक है, इसको आपको past indefinite tense में ही बनाना पड़ेगा, चलो, अब चलते हैं आगे की बात, ठीक है, अब आगे चलते है देखो, अगर tense को बनाना पड़े, तो कैसे बनाओगे, सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा, क्या चीज, क्या लिखोगे, subject, ठीक, फिर उसके बाद में, अगर past indefinite tense का assertive sentence है, कैसा tense है, assertive sentence है, तो आप लगाओगे verb की second form, सबसे पहले subject लिखे, verb की second form लगाई है, और words जो दिए गए है, बहुत ही simple sentence है, past indefinite में हमेशा verb की first form लगती है, assertive sentence के साथ में, जैसे मैं आपको एक जनरल सा sentence बताने की कोसिस करूँ, वहाँ मेरा नाम भूल गया, क्या बोला better minute, वहाँ मेरा नाम भूल गया, ठीक है, वहाँ मेरा नाम भूल गया, तो इस sentence को कैसे बन सबसे पहले क्या लगा ना रे सबजेक्ट, थब्सब़ेक्ट है, वहाँ, आप भूल गया तो भूल लांगी क्या होती है, forget, forget होती है, तो forget की second form क्या होगी, forgot, he forgot, क्या भूल गया, object तो यहाँ मेरा नाम, तो क्या करता होगे, my name, he forgot my name, ठीक ही, आच्छा, चलो एक और sentence दे बताना जरा कमेंट बॉक्स में बताओ फटाफट मैंने जाडियों में एक चूहा देखा तो सब्जिक कोन है मतलब देखने वाला कौन है किसने देखा मैंने तो आई आप देखा तो देखना की होते है सी वर्प की लगाने आपको सेकिंड फॉर्म तो क्या हो जाएगा सौ मैंने जाडियों में एक चूहा देखा कहां देखा जाडियों में तो इन दा बुसस बुस का मतलब होता जाडियां तो जाडियां बहुत सारे होगी आई सो और रैट इन दा बुसस मैंने जाडियों में एक चूहा देखा ठीक है मैं पिछले महीने मुंबई गया यह बताओ यह कैसे बनेगा मैं पिछले महीने मुंबई गया था तो यह भी तो मैं पास्ट की कोई जन्रल इंफॉर्मेशन देने का काम कर रहा हूं यह पास्ट की जन्रल इंफॉर्मेशन है मैं आपको सामाने सी बात बता रहों कि मैं पिछले महीने मुंबई गया था ठीक है तो आप इ अचले महिने तो लास्ट मन्थ कि I've been to Mumbai last month चिके जी कोई दिक्कत किसी को चलिए एक और देख लेते हैं वे इस घर में रहते थे ये भी मैं आपको क्या बता रहा हूं पास्ट की जनरल इंफर्मेशन बता रहा हूं वे इस घर में रहते थे ठीक तो जब पास्ट की जनरल इंफर्मेशन है तो आप पास्ट इंडेफरेंट टेंस में बनाओगे तो क्या हो जाएगा इसका वे बोले तो दे अब रहते थे तो second form रहना की क्या हो गई लिब्ड दे लिब्ड कहा रहते थे इस घर में तो in this house they lived in this house किसी को कुई लिक्कत अरे भाइब बहुत ही सरल है सबसे पहले आप सेंटेंस को देखो यह बता क्या रहा है कि वो इत्यास की बात कर रहा है या पुरानी कोई कहानी सुना रहा है पास्ट की कहानी सुना रहा है या फिर जनर studied I studied till 9 o'clock मैं नौ बजे तक पढ़ता था ठीक हाँ पढ़ा करता था तो बात अलगो जाती यूजर टू का प्रियोग कर देते उसमें ठीक हो हमारा टॉपिक नहीं बाद में डिस्कुस करेंगे और पास्ट की हैबिट आप जैसे बताओ किसी को मैं प्रती दिन पांच बजे उ अच्छा आप देख लेते हैं अगर सेंटेंस आपका नेगिटीव हो जाए लांसे समझना अगर आपका सेंटेंस कैसा हो जाए नेगिटीव तब क्या करोगे सबसे पहले लिखना है आपको subject सबसे पहले subject लिखोगे फिर आपको लगानी है did not subject कि तुरंद बात या लगाना है गौब की second form लेकिन अगर negative है तो did not के साथ लगती है गौब की first form और उसके बाद लिखा दाता है object other words ठीक है जैसे यह sentence लिखा हुआ है he forgot my name तो इस sentence का अगर मैं negative बनाना चाहूं तो मुझे इस तरह से बनाना पड़ेगा he did not forgot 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 सही है क्या सही है क्या my name बोलो सही है गलत कैसा हो गया सबस्वास गलत हो गया आपको क्या करना पड़ेगा forget क्योंकि जब not आ गया तो अगर मैं डिड़ को समझने का काम करूं तो यह अपने आप में एक सेकंड फ़र्म होती है डू की ठीक है तो डिड़ नॉट फिर लगाते है वह की फस्वर्म तो forget my name अच्छा अगला बला मैंने जाडियों में एक चूहा देखा तो इसका नेगटिव क्या हो जाएगा मैंने जाडियों में एक चूहा नहीं देखा ठीक है तो आप आप वहापर क्या लगाओगे आई डिड़ नॉट सी अब सौ लगाओगे या सी सी लगाना पड़ेगा सी अ रैट इन दा बुसस ठीक है इन दा बुसस इस तरह से करतो है ठीक इसी तरह अगला बला मैं पिछले महिने मुंबई नहीं गया तो यह भी इसी तरह से हो जाएगा आई डिड़ नॉट गो टू मुंबई लास्ट मन्त लास्ट मैं पिछले महिने मुंबई नहीं गया ठीक है अगला वे इस घर में नहीं रहते थे तो क्या करोगे दे डिड़ नॉट लिव इन दिस हाउस ठीक है प्यारे बच्चो यह आपर याद रखना है डिड़ नॉट के बाद में हमेशा वर्ग की फर्स्ट पॉम आते हैं अच्छा समझो अगर सेंटेंस आपका नेगेटिव इंटरोगे डिव हो जाए तब क्या करोगे तब ऐसी सि नॉट दिया गया तो नॉट लगाओ नहीं तो वर्ग की फर्स्वर्म लगा दो और अब्जेक्ट लगा दो एसी सिच्वेशन में जब क्या पहले दिया गया हो तो ऐसे बाक्यों में डिड़ को पहले लगा देते हैं जैसे आपने का वहां मेरा नाम भूल गया था तो इसक यू क्या तुम मेरा नाम भूल गए ऐसे बोल रहा हो तो डिडियू फोगेट माई नेम डिडियू फोगेट माई नेम क्या तुम मेरा नाम भूल गए ठीक है इस सार अच्छा अगला बाला है I saw a rat in the bushes तो मैं इसको question पूछ लगा हो क्या तुमने पहाडियों में एक चूहा देखा तो कैसे बोलोगे did you see a rat in the bushes in the bushes क्या तुमने पहाडियों में चूहा देखा ठीक अच्छा अगर मैं सेंटेंस को क्या सब्द जो वह बीच में लगा देता जब क्या सब्द बीच में आया हो तो डबलु एच वर्ड को आप इससे भी आगे रख देता हो जो प्रश्मवाचक सब्द होते हैं उन्हें सबसे पहले लिखा गता है फिर डिड लगाते हैं फिर subject लगाते हैं वर्ब की फरस्वर्म लगाते हैं और object लगाते हैं जैसे मैंने यह आँपर बोल दिया कि आपने जाडियों में क क्या देखा क्या बाकी के बीच में आ रहा है क्या देखा तो आपको सबसे पहले उसी प्रस्ट माचेक सब्सक्राइब की अंग्रेजी लिखने हैं तो आप लगाओगे वाट फिर डिड लगाना है हेल्पिंग वाट फिर दिड उसकी बाद में तुमने तो यू और सी फस्वर कैसे हल की तumने यहाँ समच्या कैसे हल की तो कैसे बोलोगे इसको सबसे पहले प्रस्ट माचेक सब्स लगाना एं तो हाँ फिर दिड यू ऑ और यू सालब डियू डिस माप्राबलम इस सारे से आपका जो है यह टैंस भी खत्म हो जाता है यहां के shortcuts और advanced label की जो चीजे हैं वो मैं आगे बताऊंगा आप थोड़ा सा active रहा करिए जो मैं आपको काम देता हूँ वो काम पूरा करते रहा करिए जिके आप लोग काम नहीं करते पूरा तो आपको फिर दिक्कत होती है चलो फटाफट से इन बातों को लिखो और यह जो आगे आपके सामने स्क्रीन सोट ले लो इसका और आंसर जरूर करके बेंगार्णा सब्सक्राहिए आज़नों करें से इस चीज़ों कर दो कि इसको मणने ढान हम देता हूं प्रेजेंट के हमने चारों समझ लिये और एक ये पास्ट का समझ लिया ठीक है पास्ट इंडेफिन अब हम इसके अगले टेंस पर चलते हैं अभी ध्यान रखना में बेसिक कर रहा हूं प्यारे दूस्त ठीक है इसका एडवांस लेबल भी करांगा और स्वाट ट्रिक्स भी क रहूंगा ठीक है पूरा टेंस हमारा जो अब लगवग 20 दिन तक चलेगा परिशान मत होना हम इसमें एक एक बात को बहुत डिटेल से समझेंगे क्योंकि टेंस ही एक ऐसा टॉपिक है जो आपको पूरी अंग्रेजी सिखाने का माद्दा रखता है या पूरी अंग्रेजी सिखाने की दम रखता है ठीक है चलो अब हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक पर अगले टेंस पर जिसका नाम है पास्ट आपने अभच की न की तूपिर कॉंती साथे न उन्देस वहां ऑर फिर दू है तूप लगाते हैं और आपने अपरफेग्ट गुणियस मिसा प्रिजह्आज फिसमाजी लिया प्रजन पॉए समज़ लिया क्यों present indefinitely समझ लिया आपने present continuous में क्या समझा था कि is mr और वर्व की ing form लगाते है ठीक है लेकिन अब आप क्या समझे रहो past continuous तो एक बात तो ते हो गई कि जितने भी continuous tense है उन सभी में वर्व की कौन सी form लगती है ing form लगती है ठीक और इसमें जो आपका helping वर्व लगता है वो past का वीव लगता है past का वीव जिस past के वीवर्व को क्या क्या क्यते है was और वर्व ध्यान से समझना यह जो क्रिया है वी तो इसकी इसकी चार first form होती है एक होता है is m और आर यह तीन यह होगी और एक यह आपके सामने लिखे हुए और जो दूसरी होती है वो second form होती है दो एक होती है was और वर्व ऑ एक तीसरी होती है जिसको third form कहते हम बीन, ठीक है इस तरह से, तो यह सब बी के ही रूप है, तो वी वर्व को इजैमर, वसबर, कहीं पर भी लिखा हूँ, वी वर्व कौन सी होती है, तो बी का मतलब या तो इजैमर होगा, या वसबर से होगा, ठीक है, तो आप यहाँ पर पास्ट कॉंटिनियस टेंज में वी वर्व के साथ में वर्व की आयन जी फॉर्म का प्रियोग करते हैं मतलब वर्ज वर्व की आयन जी फॉर्म आती है और उससे पहले और अब्यूस सी बात है आप क्या लिखना चाओगे सब्जेक्ट लिखना चाओगे ठीक फिर आपका प्रोसेस कैसी आजिए आजएगी पास्ट कॉंटीन्यू प्रोसेस यानि पास्ट का कोई ऐसा काम जो उस समय पर चल रहा था जैसे आपने कहा मीरा नाच रही थी तो मीरा नाच ना उसका चल रहा था continuity process past के समय में ठीक तो देखें आप past की process continue है तो उसको आप was बर लगाकर verb की ing form से बना देंगे जैसे आपने पहला sentence वही बोल दिया कि मीरा नाच रही थी तो आप इस sentence को simple से सब्दों में इस तरह से बना देंगे मीरा वास डैंसिंग मीरा नाच रही थी आपने इसी तरह से sentence को आगे बढ़ाने का काम करोगे और भी sentence समझने का काम करो जैसे माता जी किचिन में खाना बना रही थी तो मेरी माता जी तो मतलब माइ मदर अब बना रही थी तो एक बात और समझो कि जो वाज है इसका यूज आप किसके साथ में करोगे वर्ब का यूज वाज का यूज हमेशा singular के साथ होता है और वर का यूज हमेशा plural के साथ होता है ठीक है वाज आता है plural के साथ और वाज आता है singular के साथ और बर आता है plural के साथ ठीक तो यहां पर माई मदर जो सब्द है वो सिंग्यूलर है प्लूरल है कैसा हो जाएगा कैसा हो जाएगा सिंग्यूलर ठीक है माई मदर जो सब्द है वो कैसा रहेगा सिंग्यूलर तो वोज कुकिंग खाना बना रही थी कुकिंग फूट का बना रही थी किचिन में तो इन अच्छा अगला सेंटेंस देखो यह हो गया मीरा नाच रही थी यह हो गया बेरी माता जी खाना बना रही थी किचन में अगला सुरेश तुम्हें बुला रहा था जरा बताना सेंटेंस को सुरेश तुम्हें बुला रहा था सबसे पहले क्या रखोगे सबसे पहले क्या रखो आप सिंग्यूलर है तो वाज वर्ब की आएंजी फॉर्म बुलाना होता है कॉल आएंजी फॉर्म कॉलिंग और तुम्हें तो यू सुरेश तुम्हें बुला रहा था ठीक है कोई दिखत चलिए अगला देखते हैं जैसे अगला सिंटेंस है जंगल में मूर नाच रहा था कैसे करोगी जंगल में मूर नाच रहा था करना बिटा जरा मूर का क्या हो जाएगा दा पीकॉक कि नपीकॉक वॉस डैंसिंग इन दा फोरेस्ट जंगल में मूर नाच रहा था ठीक है आप कोई सभी सेंटेंज बना सकते हो बस आपको सब्जेक्ट वोजबर वर्ब की आएंजी फॉर्म और अब्जेक्ट लगाना है अधर वर्ड जो भी आए हो वो इन एट लगा करके आप जो चाहिन लेख सक जो उस समय पर जारी थी तो ऐसे टेंस को आ vermा पास्ट कॉंटियूस टेंस में बनाते हैं यह इसका आसलट्व सेंटेंस डा अपर अगर बीटा नेगेटिव स्ट्टुर्चर बनाना पड़े आपको तो क्या करो गे तो नेगेटिव स्टुर्चर बनाने के लिए सबसे पहल form ही लगती है यह कभी बदली नहीं जाती इसमें और उसके बाद मैं आप क्या लगा दोगे लगाट हो कर् orchestras ऑं अगर सेंटेंस ऐंट्रोविटाइव क्या से शुरू हो तो सबसे पहले आप क्या करोगे वह या वर खोटा करके रख नहीं वर्व क्या एंजी फर्म लगा दीजे ऑब्जेक्ट लगा करके क्वेश्चन मांक लगा दीजे ठीक इस तरह की बात रहे आपकी चलो देख लो इन सेंटेंस को नेगेटिव बनाते हैं और अगर प्रशनमाचक सब्द भी दिया गया हो ना इसमें अगर प्रशनमाचक स सब इससे भी पहले रखा देना है डवलू एच वर्ड सबसे पहले रख देना है ठीक है ओके चलो इनी सेंटेंस को हम जरा नेगेटिव बनाने की कोसिस करते हैं नेगेटिव बनाओ जिसे मीरा नाच रही थी मीरा नाच रही थी तो इसका नेगेटिव क्या बनेगा मीरा न नहीं नाच रही थी मीरा नहीं नाच रही थी तो कैसे बोलोगे मीरा वाज नॉट डैंसिंग वाज के बाद में देखो वाज बर की बाद में क्या लगा दोगे नॉट लगा दोगे अच्छा एक दूसरा सिंटेंस देखो जैसे आपने का मेरा धोबी कपड़े नहीं धो रहा था मेरा धोबी कपड़े नहीं धो रहा था तो कैसे बोलोगे? My washerman यह हो गया subject मेरा धोबी अब नहीं धो रहा था तो singular है सबसे पहली बार तो wash लगो फिर नहीं तो not washing the cloths washing the cloths, मेरा धोबी कपड़े नहीं धो रहा था, ठीक है, अच्छा, उसका बच्चा नहीं रो रहा था, उसका बच्चा नहीं रो रहा था, तो कैसे करोगे, उसका की क्या लगाओगे सबसे पहले, हर, ध्यान रटना, मेरा मेरी यह होता है माई, तुमारा तुमारी तुमारे यह होता है यौर, उसका उसकी उसके, तो या तु लगा सकते हो, या हर लगा सकते हो, तो उसका बच्चा नहीं रो रहा था, तो हर चाइल्ड, अब यह सिंग्यूलर हो गया, तो क्या लगाओगे, वास नॉट बीपिंग, यह नेगेटिव सेंटेंस हो गया, अगर चिल्डरेन होता, तो प्लूरल लगा देते, वर करना पड़ता उसका, ठीक है, जैसे मैं पूछूं कि क्या बच्चे सोर मचा रहे थे, थोड़ा सा बढ़ा कर लेते हैं, अब इसमें क्या पहले दिया गए न, जिन बाक्यों मैं क्या पहले दिया जता है, उनमें helping वर पहले लिख देते हो, तो बच्चे बहुत सारे हैं, तो उसके according आप helping वर क्या लगा होगे, वर, सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा, वर, फिर कौन, अब सोर मचा रहे थे, तो सोर मचाना क्यों होती है, लेकिन इसमें वर्ब की फ़र्म लगती है, आएंजी फ़र्म, तो हम कर देंगे making a noise, वर, दा चिल्डरन making a noise, अब कहां पर कच्छा में, तो in the class, in the class, क्या बच्चे कच्छा में सोर मचा रहे थे, तो वर्ब दाग चिल्डरन making a noise in the class, ठीक है, चलिए, आप देख लेते हैं, ऐसा बाग की जिसमें प्रशनवाचक सब्द आगे दिया गया हो, ऐसा बाग की जिसमें प्रशनवाचक सब्द बीच में दिया गया हो, तो मुझे क्यों बुला रहे थे, तो क्यों सब्द आगे न बीच में, तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उस क्यों सब्द को बाहर रखो, तो वाई, फिर प्रशनवाचक सब्द सबसे पहले रख दिया, अब वोज या वर मैं से, तो you के according, क्योंकि subject क्या है तुम, तो तुम के according क्या लगाना पड़ेगा, were, why were you, फिर क्या करोगे, बुलाना, तो बुलाना क्या होता है, calling, और किसे, मुझे, to me, why were you calling me, why were you calling me, चीक है, अगला एक और देखो, एक और मैं sentence बोलता हूँ, तुम अपने नौकर को क्यों पीट रहे थे, तुम अपने नौकर को क्यों पीट रहे थे, तो कैसे बनाओगे, वही सब्द वाई फिर से दिया गया, why were you beating, देखो beat me सोता है पीट ना, तो ing form लगा दी, beating, अब तुम अपने नौकर को, तो अपने के साथ में, तुम के साथ में अपना के एंग्रेज क्या लगती है, your servant, your servant, ठीक, यह हो जाएगा, why were you beating your servant, तुम अपने नौकर को क्यों पीट रहे थे, ठीक है जी, कोई दिक्कत यहां तक, चलो, एक और, एक और करके दिखाओ, जैसे आपने कहा, तुम वहाँ क्या कर रहे थे, तुम वहाँ क्या कर रह तो इसमें क्या सब्द जो बीच में दिया गया है, अगर क्या बाकी के प्रारम में दिया गया हो, तो आपको वाजबर को पहले रख देना है, लेकिन अगर sentence ऐसा हो, कि तुम वहाँ क्या कर रहे थे, तो इसमें प्रश्न वाचक सब्द जो है, वो बीच में दिया गया है, तो आपको क्या करना है तो आपको क्या करना उस प्रश्म वाचक सब्द को आगे लगा देना है ठीक है कैसे लगाओगे तुम वहां क्या कर रहे थे तो बनेगा वाट फिर कर वर यू सबसे पहले प्रश्म वाचक सब्द की अंग्रेजी लगा दी फिर वाज या वर मैसे तो को टींग किया लगेगा वर वाट वर यू अब कर रहे थे तो डूइंग लग जाएगा मतलब वर की आएजी फॉर्म लगा दोगे तो डूइंग दियर डूइंग देर ठीक है कोई समस्या हरेकार जाओगे ठीक है ओके चलो इसी तरह के सेंटेंस आपको और भी करने किताबों से ठीक है मैं पहले ही बोल चुका हूँ आपको और भी करने और जिन बच्चों ने अभी तक ग्रूप में जॉइन नहीं हुए है वो जॉइन हो सकते है यह आपका वर्ट्सेप नमर है 625 15 28 ठीक है यह मेरा मुबाइल नमर है आप मेरे पास मुबाइल अपना नाम लिख कर भेजिए अपना पता लिखिए और अपना क्लास भी लिख कर भीज दिजिए आपको ग्रूप में जोडते ही कुछ दिनों बाद यह वीडियो प्राइब अब या आपके सामने के सोट उ भी मैं ये बीडियो स्क्रूल सुटै तो अब Dies umm स्कूलूरा करके तुरंत अभी गॉनую चलो लेyi लिया त्ट ठीक है और ध्यान रखे संडे को पांच वजे हम लाइव आएंगे तो आप से थोड़ी सी बाते करेंगे ठीक है संडे को पांच वजे हमारा लाइव रहेगा ये रिकॉर्डेट क्लास है संडे को पांच वजे हम पढ़ाई नहीं करेंगे हम पढ़ाई नहीं करेंगे सिर्फ बाते करेंगे अच्छी बाते करेंगे ठीक है और भी आपको याद कैसे करना है चीजा याद क्यों नहीं होती है इस बिसे पर बात करेंगे आपको कैसे पढ़ाई करनी चाहिए कितने घंटे कम से कम पढ़ना चाहिए नेंद कितने घंटे लिनी चाहिए ठीक हम आपसे पढ़ सोडने के लिए आपके मैं हिर्दे से सवागत करता हूं, आप सबी के प्यार का और जरूर अपने कमेंट्स खूला करिये क्योंकि आपके कमेंट्स और आपके लाइक सो है, वो हमें प्रेड़ना देते हैं काम करने की, मतलब हमें थोड़ा सा जुनूम देता है एक काम करने के लिए, ठीक है? चले, बाबाई